Hello everyone, welcome to Enlighten Brains. Guys, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MJML-20, जो कि हमारा प्रोडक्शन पोर्टफोलियो है, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट के बारे में। According to me most important है हमारा वेब डिज़ाइनिंग, क्योंकि उससे हमें 15 मार्क्स मिलने वाले हैं। सो, आपको कैसे अपने webpages को डिज़ाइन करना है, जिनको बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि वेबसाइट कैसे बनती है, webpages कैसे बनते हैं, वो कैसे काम कर सकते हैं, अपना प्रोडक्शन पोर्टफोलियो बना सकते हैं, वो सारी बातें आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। सो बेसिकली हमें कहा क्या गया है कि हमें 5 webpages को डिज़ाइन करना है, जिसमें हमारा एक होम पेज होगा एंड 4 अदर पेजेस होंगे। हमें एक न्यूज़ वेबसाइट को बेसिकली डिज़ाइन करना है। इससे पहले इस वीडियो की शुरुआत करें, मैं आपको बता दूं कि एक वीडियो और आएगी जो कि बेस्ड होगी टैबलॉइड जर्नल के ऊपर, कि कैसे आपने अपना जो लैब का जर्नल है उसे बनाना है। वो एक सेपरेट वीडियो होगी, उसे देखने के लिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वीडियो भी हेल्पफुल लगे तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे न्यूज़ वेबसाइट्स के बारे में। उसके बाद what do you need to learn to design a website, आपको कौन सी कौन सी बातों को सीखना पड़ेगा अगर आप एक वेबसाइट को डिज़ाइन करना चाहते हैं। From where you can learn, आप कहाँ से सीख सकते हैं web designing. Learning online for free, कैसे आप ऑनलाइन फ्री में इसको सीख सकते हैं। और अगर आप कॉपी पेस्ट करना चाहते हैं, जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्हें वेब डिज़ाइनिंग बहुत अच्छे से आती है, सो वो कॉपी पेस्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है। बट थोड़ी सी इसके बारे में मैं आपको बातें ज़रूर बता दूंगी। उसके बाद आपको कितना टाइम लगेगा, जैसे कि अभी ये जो वीडियो है मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ अगस्त में, और सितंबर में हमें जो हमारा प्रोडक्शन पोर्टफोलियो है उसको सबमिट करना है। सो, क्या आप इतने टाइम में बना सकते हैं? अगर आप कॉपी पेस्ट करते हैं तो डेफिनेटली आपको बहुत कम टाइम लगने वाला है। अगर आप खुद से सब कुछ करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम भी लग सकता है। सो, टाइम के बारे में हम बात करेंगे और आपको एक सैम्पल दिखाऊंगी, सैम्पल ऑफ वेबसाइट जिसको आपको सबमिट करना है। अब सबसे पहले बात करते हैं what do you need to learn. अगर आपको webpages को बनाना है तो आपको क्या-क्या आना चाहिए। देखिए, आपको HTML की नॉलेज होनी चाहिए, आपको CSS आनी चाहिए, आप बूटस्ट्रैप का भी यूज़ कर सकते हैं और जावास्क्रिप्ट अगर आपको आती है तो अच्छी बात है, अगर नहीं आती है तो भी हमारा काम जो है वो चल जाएगा। बेसिकली आपको HTML and CSS आनी चाहिए अगर आपको webpages को डिज़ाइन करना है।
उसके बाद from where you can learn, अब आप कहाँ से सीख सकते हैं। देखिए, अगर आप मेरे जैसे हैं जिसको बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि webpages कैसे बनते हैं, website कैसे डिज़ाइन होती है, तो आप एक एक्सपर्ट के पास जाइए, कोई इंस्टीट्यूशन को ज्वाइन कीजिए और वहाँ से एक्सपर्ट से सीखिए कि कैसे वेबसाइट्स बनाई जाती हैं या फिर webpages जो हैं वो कैसे डिज़ाइन होते हैं, अगर आपको बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। बट अगर आपको आइडिया है, आपने स्कूल में एच टी एम एल की जो नॉलेज आपको मिली थी वो अभी भी आपको याद है, अगर आप कर सकते हैं ऑनलाइन तो आप ऑनलाइन आपको बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स मिलेंगे, वेबसाइट्स मिल जाएंगी जो आपको फ्री में सिखा सकती हैं कि आप कैसे एक website या webpages अपने जो हैं वो बना सकते हैं। अब कौन सी कौन सी वो वेबसाइट्स हैं या फिर यूट्यूब के चैनल हैं जिनको आप चेकआउट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने आपको लिस्ट दे रखी है इन चैनल्स को और इस website से मैंने बहुत कुछ सीखा है। सो आप इसको चेकआउट कर सकते हैं जो W three school dot com है। बहुत ही अच्छे से यहाँ पर आपको वेब डिज़ाइनिंग सिखाई जाती है। आप इस website को विजिट कर सकते हैं। और यूट्यूब चैनल्स में मैंने ये कुछ चार पांच चैनल्स का आपको नेम दिया है, आप इनको चेक कर सकते हैं। कोड विद हैरी चैनल मुझे काफ़ी अच्छा लगा, बट ये थोड़ा फास्ट सिखाते हैं। अगर आपको बिल्कुल भी नहीं आता तो इस चैनल में जाकर आपको समझना बहुत मुश्किल लगेगा। सो कोड विद हैरी है, हमारे पास अपना कॉलेज यूट्यूब चैनल है, गीकी शोज़ हैं जो हिंदी में सिखाते हैं बहुत ही अच्छे से, एंड हुसैन सर हैं जो हिंदी एंड उर्दू दोनों में इनकी वीडियोज़ हैं, प्रॉपर प्लेलिस्ट बनी हुई हैं। आप इन यूट्यूब चैनल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अब आगे बात करते हैं कि अगर आप कॉपी पेस्ट करना चाहते हैं कोड को, आपके पास इतना टाइम नहीं है या फिर आप इतनी जल्दी लर्न नहीं कर सकते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं। ये जो कॉयटेक वेब कॉपी मैंने यहाँ पर लिख रखा है, मुझे नहीं पता कि मैं इसको प्रॉपरली प्रोनाउंस भी कर रही हूँ या फिर नहीं, बट ये मुझे एक वेब डिज़ाइनर ने रिकमेंड किया था कि ये काफ़ी पुराना है, फ्री है और आपको ऑनलाइन रहने की भी ज़रूरत नहीं है। इसका यूज़ करके आप किसी भी website के कोड को कॉपी कर सकते हैं। उसके बाद ये Tailwind C S S and tail block को आप चेकआउट कर सकते हैं अगर आपको कॉपी पेस्ट करना है कोड को। अगर आप खुद से लिखना चाहते हैं तो वो आपकी मर्जी है। इसके अलावा एक वीडियो मैंने रिसेंटली देखी थी जो मैं आपको रेकमेंड करना चाहती हूँ। ये जो वीडियो है ये भी code with Harry YouTube channel की है, जिसका टाइटल है how to make a website in five minutes, और इसमें Harry sir Tailwind C S S and tail blocks के बारे में ही समझाते हैं। सो अगर आपको ये वीडियो देखनी है तो इसको भी आप देख सकते हैं, लिंक आपको इसका भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। उसके बाद आपको पता होगा कि जो भी आप कोड लिख रहे हैं उसका आपको प्रिंट आउट निकालना है और अपने webpages का भी आपको प्रिंट आउट निकालना है और उसको आपने सबमिट करना है। ऑल्सो आपको एक सॉफ्ट कॉपी भी सबमिट करनी है किसी सीडी या फिर डीवीडी में। अब वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपको एक सैंपल website दिखा देती हूँ जिसको मैंने बनाया है। मेरी लाइफ की फर्स्ट website है। मैंने अभी रिसेंटली वेब डिज़ाइनिंग सीखना शुरू किया है। में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो एक्सपर्ट होंगे वेब डिज़ाइनिंग में। मैं एक्सपर्ट बिल्कुल नहीं हूँ, अभी रिसेंटली सीखा है। सो, मैंने कुछ इस तरीके की website को डिज़ाइन किया है। ये मेरा होम पेज है और होम पेज में मैंने कुछ वीडियोस भी ऐड कर दी हैं। यहाँ पर थोड़ा सा होवर इफेक्ट दिया है और नीचे एक फुटर दिया है जिसमें मैंने लिखा है about E B news, that E B news is a website design to submit as a part of production portfolio of MJML 20। आपको जो भी लिखना है आप यहाँ पर लिख सकते हैं। ये फॉर्म मैंने कॉपी पेस्ट करके लगाने की कोशिश की थी बट अभी मुझसे ये नहीं हुआ है प्रॉपरली। इसको मैं डेफिनेटली चेंज करने वाली हूँ। आप ऐसे वीडियोज़ लगा लीजिएगा, कुछ कुछ वीडियोज़ लगा लीजिएगा। आप Instagram या फिर फेसबुक का अपना लिंक भी यहाँ पर दे सकते हैं। यहाँ पर मैंने सब्सक्राइब बटन लगाया है। इसके अलावा मैंने चार webpages को डिज़ाइन किया है जिसमें एक स्पोर्ट्स की न्यूज़ है, एक वर्ल्ड न्यूज़ है जो कि इंटरनेशनल में हमारी आती है, एक हेल्थ के साथ रिलेटेड न्यूज़ है और एक मेरी जो है वो नेशनल न्यूज़ है। इसमें जब भी मोर पे क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट वेब पेज ओपन होता है। ये वेब पेज अभी तक प्रॉपरली डिज़ाइन नहीं हुआ है, इसमें बहुत सारी चीज़ें अभी करनी बाकी हैं। जस्ट आपको ऐसे ही दिखा रही हूँ, इसमें मैं बहुत सारे चेंजेस डेफिनेटली करूँगी आगे चलकर। I hope मैं इसको और अच्छा बना सकूँ। आपको मैं रेकमेंड करती हूँ कि आप इंस्पिरेशन के लिए किसी भी न्यूज़ चैनल की website को ओपन कर लीजिए, जैसे कि आज तक है हमारे पास, या फिर हिंदुस्तान टाइम्स है, न्यूयॉर्क टाइम्स है, the Tribune है, बहुत सारे न्यूज़पेपर्स हैं हमारे पास जिनकी वेबसाइट्स को आप चेक कर कर इंस्पायर होकर वैसी website जो है वो डिज़ाइन कर सकते हैं। अब आपने जो website या webpages को डिज़ाइन किया है उनके कोड को आपने प्रिंट कर लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर ये मेरा लिखा हुआ कोड है और इसमें आप सीएसएस की जगह बूटस्ट्रैप का भी यूज़ कर सकते हैं और इन सबको आपने प्रिंट करके सबमिट करवा देना है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं या फिर आप मुझे Instagram पे डीएम भी कर सकते हैं। सो, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching.